हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर एक और नई ब्रांड न्यू वीडियो में। तो भाई आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, क्योंकि गाइस मुझे हाल ही में कुछ सोर्सेज से पता चला है कि इंडिया में काफ़ी लोगों के पास एक SMART TV नहीं है। तो भाई SMART TV तो आजकल एक नेसेसिटी है ही, क्योंकि भाई वेब सीरीज़ आ रही हैं, मूवीज़ आ रही हैं, सब कुछ जो कंटेंट है वो ऑनलाइन आ रहा है। तो भाई ऑनलाइन तो होना ही पड़ेगा ना टीवी के ऊपर भी, क्योंकि बड़ी स्क्रीन के ऊपर ही मज़ा आता है इन सभी चीज़ों को कंज्यूम करने का। तो भाई मैं आज आपको बताने वाला हूँ कैसे आप एक नॉर्मल टीवी को कन्वर्ट कर सकते हो एक SMART TV में। तो भाई यहाँ पर मेरे साइड में एक एच डी टीवी है सोनी ब्राविया का, जिसमें कोई भी स्मार्ट फीचर्स नहीं है, जैसे कि वाईफाई एसेसिबिलिटी और एंड्रॉयड टीवी ओ एस। तो ये तो मतलब बिल्कुल सिंपल टीवी है। आप में से भी काफ़ी लोगों के पास एक सिंपल टीवी होगा, एच डी टीवी होगा, कुछ भी सेवन ट्वेंटी पी, मुझे नहीं पता, लेकिन होगा ज़रूर, मुझे पता है। तो भाई यहाँ पर आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे मैं इसको कन्वर्ट करने वाला हूँ एक SMART TV में। तो भाई सबसे पहले बता दूँ कि अगर आपने इस वीडियो को खोल लिया है तो पूरा देखना, क्योंकि गाइस अगर आपके पास कंपोनेंट्स नहीं भी रहेंगे जो इसको स्मार्ट बनाने के लिए ज़रूरी हैं, तब भी गाइस वीडियो को देखने में बहुत मज़ा आएगा और आपको बहुत ही अच्छी नॉलेज मिलने वाली है। तो भाई अभी मैं सबसे पहले आपको ये पूरा सेटअप एक्सप्लेन कर देना चाहता हूँ, क्योंकि गाइस मैं नहीं चाहता कि आपको पता ना हो इस वीडियो में मैं बताने क्या वाला हूँ। तो मैं, मैं बता देता हूँ कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा सेटअप क्रिएट करके दिखाने वाला हूँ जिसमें मेन कंपोनेंट एक रहने वाला है LAPTOP. तो भाई अगर आपके पास LAPTOP नहीं भी है तब भी आप इस वीडियो को देख सकते हो। तो अभी मैं आपको ये पूरा सेटअप एनिमेशन के साथ एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले आपको अपने LAPTOP को कनेक्ट करना है टीवी के साथ through H D M I cable. H D M I cable आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल हो सकती है अगर आपने कोई भी नॉर्मल सेटअप बॉक्स कनेक्ट करके रखा है अपने टीवी के साथ ऑलरेडी, तो आपके पास ज़रूर होगी H D M I cable. उसके बाद आपको अपना LAPTOP है वो कनेक्ट करना है अपने मोबाइल फ़ोन के साथ एक सॉफ्टवेयर के थ्रू वायरलेसली। इसके बाद आपका फ़ोन वायरलेस रिमोट बन जाएगा आपके LAPTOP का, ठीक है। उसके बाद आपके LAPTOP की लिड क्लोज हो जाएगी, वो कैसे होगी मैं आपको आगे बता दूंगा। और उसके बाद आपका जो फ़ोन है सीधा कंट्रोल कर रहा होगा आपके टीवी की डिस्प्ले को, जिसके ऊपर सारा कंटेंट आएगा। जो भी आप मतलब अगर इंटरनेट एक्सेस करोगे तो वो भी शो होगा, मतलब गेम खेलोगे सब कुछ शो होने वाला है आपके टीवी स्क्रीन के ऊपर। तो भाई ऐसे सेटअप को बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने LAPTOP के अंदर कुछ सेटिंग्स करनी पड़ेंगी। सबसे पहले आपको यहाँ पर सर्च करना है स्टार्ट मेन्यू में। यहाँ पर आप देख सकते हो कंट्रोल पैनल, जैसा कि मैंने सर्च किया है, आपको भी हूबहू मतलब कर ही दोगे, ये तो ईजी काम है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको साइड में सर्च का बार दिख जाएगा, यहाँ पर आपको लिखना है पावर ऑप्शंस। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको सबसे पहले नंबर पर बैटरी वाला साइन दिख जाएगा। यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेंगे, change what the power button do, यहाँ पर चेंज बैटरी सेटिंग्स होगा, और तीसरे नंबर पर होगा चेंज What closing the lid does. तो भाई इसको आपको सिलेक्ट करना है, जैसा कि मैं अभी करने वाला हूँ। तो सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस दिखेंगे, यहाँ पर आपको सबको डू नथिंग कर देना है। इसके बाद गाइज आपका जो LAPTOP है गाइज, अगर आप उसकी लिड क्लोज भी करोगे तो वो कोई भी एक्शन नहीं लेगा, मतलब स्लीप मोड में नहीं जाएगा, शट डाउन नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, जस्ट आपको ऐसे सेव चेंजेस कर देना है। उसके बाद गाइज आपको रिमोट सेटअप करना पड़ेगा, मतलब अपने फ़ोन को रिमोट बनाने का सेटअप। इसके लिए आपको एक सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी। तो उसको डाउनलोड करने के लिए अपने ब्राउज़र में आ जाओ, वहाँ पर गूगल खोलो और सर्च कर दो मोनेक्ट PC REMOTE रिसीवर, जिसका लिंक डायरेक्ट आपको मिल जाएगा मेरे डिस्क्रिप्शन में। तो आपको सबसे पहले वाली वेबसाइट को खोल लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पर खोल रहा हूँ और पहले भी मैंने खोला हुआ है इसलिए आपको दिख रहा होगा। तो भाई यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने खोल ली है। यहाँ पर आपको डाउनलोड वाला बटन दबा देना है, मतलब डाउनलोड करो, जल्दी से जल्दी कर लो बस। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डाउनलोड लिंक वन, यहाँ पर दो लिंक होंगे, कोई भी क्रैश हुआ तो दूसरा ट्राई कर लेना। यहाँ पर मैं कैंसिल कर दूंगा क्योंकि मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। उसके बाद आपको ये फाइल दिखेगी, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। उसके बाद ये बहुत ही मतलब सिंपल तरीके से, जैसा आपने कभी भी कोई भी अगर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया होगा तो आपको पता होगा कि बहुत ही ईजिली ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाते हैं कुछ ही सेकंड में। जस्ट नेक्स्ट नेक्स्ट दबाओ और फिनिश वाला बटन दबाओ। उसके बाद देखो भाई आपके कंप्यूटर के अंदर आ चुका है वो सॉफ्टवेयर। उसके बाद गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो कि LAPTOP में अभी मैं इस सॉफ्टवेयर को ओपन करने वाला हूँ। तो ओपन करने के लिए क्या करना है भाई, आप सभी लोग को पता ही है, जैसा कि डबल क्लिक करना है। इसके ऊपर हमने डबल क्लिक कर दिया है। तो भाई मैं सबसे पहले बता दूं, डिस्क्लेमर है भाई, लॉगिन कर लेना इसके अंदर, नहीं तो लॉगिन नहीं करोगे तो भाई अभी अगर बाद में कनेक्ट ना हो तो मुझे कहोगे। उसके बाद आपको बिल्कुल आराम से अपना जो LAPTOP है उसका वाईफाई ऑन कर देना है, जैसा कि मैंने यहाँ पर कर दिया है। उसके बाद क्या करना है, आपको अपने फ़ोन का मोबाइल हॉटस्पॉट ऑन करना है। हॉटस्पॉट को ऑन करो और मतलब चिल मारो, क्योंकि कुछ सेकंड में आपका जो हॉटस्पॉट है वो कनेक्ट हो जाएगा वाईफाई के साथ आपके LAPTOP के, मतलब कि ये दोनों कनेक्ट हो जाएंगे। अभी वाईफाई ऑन किया था तो अभी कनेक्शन पूरा हो चुका है, सफलता प्राप्त कर ली है हमने, आराम से हो जाएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। उसके बाद आपको प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से PC REMOTE नामक ऐप को इंस्टॉल करना है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी कर रखा है। ओपन करो, सिंपल इंटरफेस है, यहाँ पर कनेक्ट का ऑप्शन होगा, कनेक्ट के ऊपर दबा देना है आपको बटन। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरा डीमन आर्यन शो हो रहा है, लोकल पीसी इजीली कनेक्ट हो जाएगा, बहुत ही ईजीली, काफ़ी कम टाइम में और कुछ ही सेकंड्स में कनेक्ट हुआ होगा। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि कर्सर पीछे हिल रहा है, मतलब जो भी मैं कर रहा हूँ ट्रैक पैड बन चुका है, मतलब मेरा फ़ोन। और यहाँ पर मैं आपको टाइप करके भी दिखा देता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हो इस टाइम पर मैं टाइप कर रहा हूँ, बहुत ही ईजिली टाइप कर पा रहा हूँ। और इसका Keyboard का इंटरफेस बहुत अच्छा है, इसको आप पोर्ट्रेट मोड में भी, मतलब पोर्ट्रेट Keyboard भी यूज़ कर सकते हो इसका, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। दो टाइप ऑफ कीबोर्ड्स हैं इसके अंदर। उसके बाद आपको क्या करना है, बस hdmi के थ्रू कनेक्ट करना है अपने LAPTOP की डिस्प्ले को TV की डिस्प्ले के साथ। एक एंड से ये कनेक्टेड होगी TV के साथ और दूसरे एंड से यहाँ पर आप देख सकते हो कि जैसा कि मैं अभी करने वाला हूँ, यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगी LAPTOP के साथ। यहाँ पर HDMI port होगा आपके LAPTOP में, मोस्ट प्रोबेबली होगा जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा 95% लैपटॉप्स में होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो डिस्प्ले है वो कनेक्ट हो चुकी है। अभी आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट जो आपका LAPTOP है उसकी लिड को क्लोज़ कर देना है, जैसा कि मैंने अभी यहाँ पर कर दिया है। मतलब टेंशन की कोई बात नहीं है, आराम से कर दो, कोई भी एक्शन नहीं होगा आपकी टीवी डिस्प्ले के ऊपर। और यहाँ पर मैंने इसको मतलब अभी अच्छे से प्लेस किया है, थोड़ा LAPTOP को ओरिएंटेशन चेंज किया है और पीछे से प्लगइन भी कर दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, कुछ नहीं, जस्ट आपको यूज़ करना है अपने मोबाइल फ़ोन को एज अ कंट्रोलर, क्योंकि आप इसको ऑलरेडी अपने LAPTOP के साथ कनेक्ट कर चुके हो और उसकी जो डिस्प्ले है वो टीवी के ऊपर चल रही है और वो खुद तो बंद पड़ा है, मतलब अपेरेंटली बंद है लेकिन चल रहा है। तो यहाँ पर मैंने अभी यूट्यूब को खोल लिया है भाई, और यूट्यूब आप बहुत ही आराम से चला पाओगे इसके साथ, जैसा कि आप देख सकते हो। स्क्रॉलर भी है इसके साथ, यहाँ पर आपको राइट साइड में एक स्क्रॉलर देखने को मिलता है, तो अगर मैं स्क्रॉल करूँगा तो काफ़ी एफिशिएंटली स्क्रॉल कर पाऊँगा और इजीली यहाँ पर मैं फीड चेक कर सकता हूँ किसी भी सोशल मीडिया साइट की। यहाँ पर मैं इजीली कुछ भी सर्च कर सकता हूँ क्योंकि इसमें दो टाइप ऑफ Keyboard है, जैसा मैंने बताया था। ये सिंपल वाला है जो आपके हाथ में बिल्कुल फिट बैठता है क्योंकि ये आपके फ़ोन का बिल्ट इन है, मतलब बिल्ट इन Keyboard. तो इतना तो आपको समझ आ गया होगा। यहाँ पर मैं अपने चैनल की फीड को स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप भी कर सकते हो। अगर अच्छी लगे या ये वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और बेल आइकन को दबाना मत भूलना भाई, मतलब ज़रूरी है। तो यहाँ पर आपको अभी एक ट्रिक बताता हूँ। यहाँ पर आपको सर्च वाले मेन्यू में आना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है यूज़, मतलब अकेला यूज़ भी लिखोगे तो पहले नंबर पर यूज़ स्टार्ट फुल स्क्रीन की ऑप्शन आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको ये दिखेगी हाईलाइटेड नीचे, तो आपको कुछ नहीं करना है, इसको जस्ट ऑन कर देना है। इसके बाद गाइस थोड़ा सा जादू होगा एक छोटा सा, जो आपके टीवी के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा और आइकन सारे बड़े हो जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी मैं स्टार्ट बटन दबाऊंगा तो वो पूरी स्क्रीन को मतलब ऑक्यूपाई कर लेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, अगर आप भी करोगे तो मज़ा आ जाएगा। और अगर आप ये पूरी ऐसी एंड्रॉयड टीवी वाली इंटरफेस चाहते हो तो उसका भी मेरे पास हल है, बहुत ही अच्छा। एंड्रॉयड टीवी वाली पूरी यहाँ पर आपको मिल जाएगी इंटरफेस और गूगल प्ले स्टोर भी मिल जाएगा, मतलब कि मज़े पूरे हो जाएंगे आपके। गूगल प्ले से कुछ भी डाउनलोड करो, खेलो गेम्स, कुछ भी करो, मतलब टेंशन की कोई बात ही नहीं है भाई। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कोई भी छोटा मोटा या कोई भी अच्छा भला एक एमुलेटर डाउनलोड कर लेना है। एमुलेटर का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मैंने BlueStacks 5 डाउनलोड किया है जो मैंने इस टाइम पर खोल लिया है। इसके बाद आपको क्या करना है, प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है ATV launcher, जो मैंने खुद डाउनलोड कर लिया है और ऑलरेडी करके रखा है। उसके बाद आपको क्या करना है, ATV launcher जो है आपका, उसके ऊपर आपको होल्ड करना है, मतलब होल्ड करना है, राइट क्लिक नहीं सॉरी लेफ्ट क्लिक को होल्ड करना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे आ जाना है इसकी सेटिंग्स में। यहाँ पर आप देख सकते हो होम ऐप है, इसके ऊपर आना है आपको। होम ऐप के ऊपर क्लिक करो और यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है ATV launcher. इसके बाद ये आपका डिफ़ॉल्ट होम ऐप बन जाएगा जो ATV launcher है, ठीक है।
तो ए टी वी लॉन्चर को लॉन्च करो और जब भी आप BlueStacks खोलोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आपने BlueStacks को अपना स्टार्टअप ऐप बना लिया तो कुछ ऐसा ही आपका खुल जाएगा सीधा ही LAPTOP, कुछ ऐसे ही तरीके से, मतलब थोड़ी बहुत आपको ऑप्टिमाइजेशन खुद ही करनी होगी। तो भाई यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस टाइम पर हम खेल रहे हैं जी टी ए फोर। जी हाँ गाइस, इस टाइम पर मैं जी टी ए फोर अपने टीवी में खेल रहा हूँ और गाइस यहाँ पर मैं एज अ कंट्रोलर यूज़ कर रहा हूँ अपने फ़ोन को। तो भाई ये वाली मैं एक पूरी स्पेसिफिक वीडियो बनाने वाला हूँ, कैसे मैंने इस कंट्रोलर को सेटअप किया और कैसे मैं इसमें गेम खेल रहा हूँ टीवी के अंदर। तो भाई यहाँ पर मेरे पास कोई भी हाई एंड कंसोल तो नहीं है इस टाइम पर, लेकिन मैं अपने LAPTOP को यूज़ कर लेता हूँ as a high end console. जैसे कि काफ़ी हाई एंड गेम है, मतलब इतनी भी नहीं, काफ़ी मतलब कह सकते हैं जी टी ए फोर काफ़ी रिसोर्सेज को यूज़ करती है। तो मैं इस टाइम पर खेल रहा हूँ और इसको डाउनलोड करना भी कुछ मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं था मेरे लिए, तो मैं इसके ऊपर पूरी डेडिकेटेड वीडियो लाने वाला हूँ। तो भाई जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में कहा था कि जिन लोगों के पास SMART TV भी नहीं है और LAPTOP भी नहीं है, उन लोगों के लिए एंड में सरप्राइज़ है। तो सरप्राइज़ आपको भी मिलने वाला है। तो बेसिकली ये सरप्राइज़ एक सोल्यूशन है और ये वाला सोल्यूशन आपके normal TV को SMART TV बना देगा बहुत ही कम बजट में, मतलब बहुत कम पैसे लगेंगे आपके और आपको बिल्कुल भी नया टीवी ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो भाई ये बेसिकली है क्या, अभी मैं बताता हूँ। मैं आपको कह रहा हूँ कि आप एक स्ट्रीमिंग डिवाइस ख़रीद लो, जैसे कि MI BOX और MI TV STICK, ये दोनों स्ट्रीमिंग डिवाइसेस हैं। और जो MI BOX है वो थोड़ा महंगा होता है, वो थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का होता है और MI TV STICK आपको अट्ठाईस सौ रुपये की मिल जाएगी। और भाई इनकी प्रोसेसिंग स्पीड में और स्पेसिफिकेशंस में फ़र्क होता है, लेकिन भाई बेसिक काम इनका सेम होता है। तो आप इन इनमें से कोई भी ख़रीद सकते हो अपने बजट के हिसाब से। और भाई इसके साथ आपको एक रिमोट मिलेगा, ये आपके टीवी के साथ कनेक्ट हो जाएंगी और आप बिल्कुल आराम से ऑप्टिमाइज्ड तरीके से यूज़ कर पाओगे SMART TV को, मतलब SMART TV फीचर्स को। बहुत ही मज़ेदार ट्रिक है। तो भाई इनके बाइंग LINKS डिस्क्रिप्शन में है, MI TV STICK के भी और जो दूसरा है हमारा MI BOX उसके भी। तो भाई कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में बता देना। मेरी आने वाली वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और भाई बेल आइकन को दबा देना, मतलब ये आपको करना है, मैं पूरे एफर्ट के साथ कह रहा हूँ, तो आप ज़रूर करोगे, मुझे आपके ऊपर भरोसा है इतना सा। और लाइक ज़रूर कर देना भाई वीडियो को, लाइक करोगे तो मज़ा आ जाएगा भाई, मतलब आ जाएगा एक बार। तो अभी मैं चलता हूँ, जल्दी मिलूंगा आपको एक और नई ब्रांड न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinion.